साथियों, सभी स्टेट एस टी अभ्यर्थियों को ये बताना चाह रहा हूँ कि हम सभी लोग जो परीक्षा रद्द के विरोध में एस टी परीक्षा रद्द के विरोध में आंदोलन किए, आंदोलन करने का विचार करते हैं या करते हैं तो उसकी वास्तव, वास्तविकता को सरकार के पास मीडिया पहुंचा नहीं पाती है, क्योंकि चूँकि सरकार से मीडिया को भी डर रहती है, इसलिए उसे वो पहुंचा नहीं पाती है ढंग से। अगर पहुंचा पाती तो अब तक हम लोग का Result प्रकाशित हो जाता। और एक कोरोना अवधि में हम लोग उतना बड़ा आंदोलन भी नहीं कर सकते हैं। तो हम लोगों की एक राय है, ये मेरा भी राय है, कुछ लोग साथियों का भी राय था, मेरा भी यही राय है कि कम से कम ट्विटर के माध्यम से सरकार को जगाने का प्रयास करें और सरकार को जगाएं कि वास्तविकता में bihar STET का परीक्षा रद्द करके विद्यार्थियों पर घोर अन्याय किया गया है। इसलिए हमारी भी ये मंशा है और जो भाई बंधु ट्विटर में लगे हुए हैं स्टेट भाई बंधु, मैं सभी से अपील करता हूं, जितने भी भाई एवं बहनों हैं स्टेट भाई एवं बहनों, मैं सभी से अपील करता हूं कि कोई टाइम फिक्स करके, जैसे शाम में कुछ सभी लोगों का कहना है सात बजे से ट्विटर का एक किया जाए तो वो ठीक है, वही टाइम ठीक है। और जोर शोर से एक साथ जितने भी स्टेट अभ्यर्थी हैं, कम से कम आंदोलन में जाने के लिए पुलिस के लाठी से डरते हैं, तो घर बैठे Tweet तो कर सकते हैं ना। और सरकार को जगाएं, सरकार को जगाने का, सरकार को वास्तविकता जानकारी दें और उसे सरकार को ये बताएं कि आपने जो किया वो काफ़ी गलत किया है। तो सभी स्टेट अभ्यर्थी से अपील है जी, बिहार के जितने भी स्टेट अभ्यर्थी हम सभी लोग हैं, हम सभी लोग मिलकर अधिक से अधिक Tweet करें। और ये भी बात सच है कि अगर ट्विटर अभियान में पूरे भारत में अगर पहला स्थान हम लोग का आ जाएगा Tweet के मामला में stet result जारी करने को लेकर, तो इतना जान लीजिए कि हम लोग का Result सरकार मजबूरन प्रकाशित करेगी, जरूर करेगी। इसलिए Result के प्रति, एसटीईटी परीक्षा जो रद्द हो गया उसके प्रति हम लोग अधिक से अधिक Tweet करें। और भाई बंधु से निवेदन है कि एक टाइम में Tweet करें, इसका एक टाइम निश्चित किया जाए। और बाकी आप लोग भी अपने जो जो भी इस ऑडियो को सुन रहे हैं, सभी लोग अपना अपना भी राय दें कि क्या ट्विटर अभियान किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए।